हेलो फ्रेंड्स, मैं आप सबकी फ्रेंड Radha Samadhiya. आज मैं farari snacks बनाने वाली हूँ, जैसे हम bafabadha भी बोल सकते हैं, आलू के bajiya भी बोल सकते हैं, आलू sabudana के। तो इसके लिए हमको कुछ ज़्यादा नहीं चाहिए, थोड़े से sabudana लेने हैं और आलू लेने हैं। घर पर कुछ था नहीं तो मैंने कहा क्या बनाऊँ snacks में, बारिश का मौसम है, तो मैंने थोड़े से sabudana लिए और आलू लिए, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लिए। उसमें थोड़ा सा जीरा डालूंगी और हल्का सा हम डालेंगे उसमें टर्मरिक पाउडर, हल्दी हल्की सी उसमें डालेंगे हम धनिया एक चम्मच, और हम उसमें एक चम्मच जैसा डालेंगे नमक। आप नमक स्वाद अनुसार डालना। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा रेड चिल्ली पाउडर, आधी चम्मच जैसा, अपने स्वाद के हिसाब से डालना। कश्मीरी है तो मैंने थोड़ा डाला डाला। अब इसमें डालेंगे हम लोग एक ग्रीन चिल्ली, इसको अच्छे से चॉप करके डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तब तक आप लोगों ने अगर मेरा चैनल subscribe नहीं किया तो please like, comment and subscribe, share करना मत भूलना। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नींबू और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इसका स्ट्रक्चर कितना अच्छा बन गया है। अब हम इसके छोटे छोटे से टिक्की से बना के रख लेंगे, क्योंकि मेरे घर मेरे घर पे एक मेरी फ्रेंड I थी और उसने उपवास रखा हुआ था, तो अब उसको मैं खाने के लिए क्या देती, कुछ था नहीं, इसलिए मैंने फटाफट से ये रेडी किया। और इसके लिए आपको सिर्फ पंद्रह मिनट ही sabudana भिगोना है और थोड़े से sabudana में ये रेडी हो जाता है। अब देखिए मैंने ये सारी टिक्की छोटी छोटी सी बना ली है। अब हम इनके फ्राई कर देंगे। तो उसके लिए मैंने गैस में थोड़ा सा घी ले लिया है। घी नहीं होगा तो आप कोई ऑयल भी ले सकते हो, जो आप व्रत में खाते हो वो। उसको अच्छा सा गर्म कर लेना। जब वो अच्छे से गर्म हो जाए फिर उसमें हम ये टिक्की डालेंगे। जैसे ही टिक्की डालेंगे तो दिखना चाहिए, अगर गर्म हो गया होगा अच्छे से तो ऐसा आपको दिखेगा। और जैसे ही हम उसमें टिक्की डालते हैं तो गैस को लो फ्लेम पर कर देना, ताकि हमारी टिक्की जल ना जाए। और उसको लो फ्लेम पर हम अच्छे से पकाएंगे। ये देखिए थोड़ा पक गया है तो हम इसको पलट देंगे, नहीं तो ब्लैक हो जाएगा और वो अच्छा नहीं लगेगा, कलर भी अच्छा नहीं आएगा और खाने में टेस्ट भी कड़वा हो जाएगा। हम इसको थोड़ा सा पलट के इसको फिर से सेकने देंगे। ये देखिए कितना लाजवाब कलर आ रहा है। अब हम इसको धीरे गैस पर पकने देते हैं। तब तक बाकी की जो टिक्कियाँ हैं मैं उनको बना लेती हूँ। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता है। बाहर के नाश्ते खाने में हमको ऐसा लगता है उन लोगों ने कैसे हाथ लगाए होंगे, क्या हुआ होगा। ये आप इजीली पंद्रह मिनट में रेडी कर सकते हो। और अभी श्रावण मास चल रहा है तो लोगों को farari खाना होता है, क्योंकि वो क्या खाएं तो कुछ ना कुछ सोचते हैं, तो मैंने ये बनाया। और मौसम भी बहुत अच्छा है तो बहुत मज़ा आता है, क्योंकि बहुत क्रिस्पी बनता है। ये देखिए वन के रेडी है क्रिस्पी सा यम्मी सा ब्रेकफास्ट। इसको कटलेस भी बोल सकते हो, bafabadha भी बोल सकते हो और आलू और sabudana के bajiya भी बोल सकते हो। कुछ लोग वीकली एक दिन उपवास करते हैं तो वो लोग भी इसको बना सकते हैं। एकादशी में भी आप लोग इसको खा सकते हो। तो thank you for watching. Like, comment और subscribe प्लीज़ शेयर करना ना भूलें। ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता है। तो प्लीज़ आप लोग कहाँ से देख रहे हो मुझे एक बार comment जरूर करना, ताकि मैं thank कर सकूँ कौन सी सिटी से वॉच कर रहे हो। comment में लिखना ना भूलें और एक बार ट्राई करके मुझे ज़रूर बताना है कि snacks आप लोगों को कैसा लगा।